अलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब मैं हूँ विश्वू तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि Microsoft World में header या footer में online picture कैसे लगाते हैं मतलब आप online picture सर्च करके header या footer में लगा सकते हैं मैं यहाँ पर समझाने के लिए header का इस्तमाल कर रहा हूं तो सबसे पहले header यहाँ पर open कर लिजे तो यहाँ पर हम double click करेंगे तो यह देखिए header यहाँ पर open हो जाएगा उसके बाद हमको उपर के ribbon में header और footer नाम का एक tab मिलेगा यह tab तभी open होगा जब आप header या footer दोनों में से कोई एक open करेंगे तो इस पर click कर दीजे उसके बाद left side में चलिए और यह देखिए यह है online picture का option इस पर click कर दीजे एक बाद ध्यान रखिएगा कि इस option के इस्तमाल करने के लिए आपका जो computer है वो internet से connect होना चाहिए अब यहां पर अलग लग तरीके की बहुत सारी pictures है कोई भी आप यहां search कर सकते हैं for example हम यह search कर दे रहा है bird वि-i-r-d हमने bird यहां पर टाइप किया उसके बाद इंटर button प्रेस करिए तो यह देखिए यहां पर यह word search करना शुरू कर देगा कोई भी एक आप ले सकते हैं तो माल लीजे कि पहला हम select कर लेते हैं ठीक है यह वाल हमने यहां पर select किया उसके बाद यहां नीचे insert button पर आप click कर दीजे अब यह आप देखेंगे कि थोड़ी देर में यहां पर यह देखिए यह image आ चुकी है आप इसको यहां से अपने इसाब से आप adjust कर सकते हैं ठीक है यह देखिए अपने इसाब से यहां पर header में adjust कर रहा है उसके बाद बाहर click करते ही देखिए online picture header में आपी